नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। देखिए, नीट एग्जाम को लेके एक बहुत ही बड़ी अपडेट है वो निकल के आ रही है। आप सभी ये चाहते हैं कि जल्दी से इसके आंसर की है वो आ जाए और उसके बाद है वो रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाए। सभी तो हम नहीं बोल सकते, कितने बंदे ये चाहते हैं वो आपको भी पता है। देखिए, मैं आपको बता देता हूँ, केवल 50% बंदे ये चाहते हैं कि जल्दी से आंसर की है वो आ जाए। अब आप पूछोगे कि 50% क्यों नहीं चाहते? 50% इसलिए नहीं चाहते क्योंकि वो चाहते हैं रीनीट, रीनीट चाहते हैं। तो रीनीट अगर मतलब उनको ये है कि भी 20 तारीख को जैसे सुनवाई होनी है, 20 तारीख से पहले वो ये चाहते हैं कि आंसर की और रिजल्ट है वो ना आए। ठीक है, आप 50% बंदे ये भी चाहते हैं कि भी हाँ रिजल्ट है वो आंसर की वो जल्दी से आ जाए। तो आंसर की कब तक आएगी इसको लेके हम बात करेंगे और सब कुछ इसमें आपको बता दिया जाएगा। ठीक है, तो पहले तो देख लीजिए जो एनटीए है, पता नहीं कितना मतलब क्या चल क्या रहा है इसके इनके यहाँ पे इन्होंने फिर से डेट है वो यहाँ पे एक्सटेंड है वो कर दी है, 14 तारीख तक फिर से बढ़ा दिया गया है। अगर आपने सेकंड फेज़ का जो रजिस्ट्रेशन है वो अभी तक नहीं किया है तो उसको फिर से 14 तारीख तक बढ़ा दिया गया है, रात के 14 तारीख मतलब 14 तारीख तक रात के ग्यारह बज के पचास मिनट तक मतलब बढ़ा दिया गया है। पहले इन्होंने 10 की, फिर बारह की, तेरह की और फिर अब 14 कर दी है इन्होंने। तो क्या मतलब क्या सिस्टम क्या है, फिर आंसर की है वो कब आएगी? तो देखिए इसको लेके जो अपडेट आई है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि आंसर की है वो कब तक आने के यहाँ पे बताया जा रहा है। ये है एनडीटीवी एजुकेशन का एक आर्टिकल यहाँ पे। तो इन्होंने क्या बताया है आंसर की को लेके, आज इन्होंने एक यहाँ पे दी है अपडेट। तो इन्होंने क्या बताया है वो देखिए आप। एक तो ये जो तीन में ऐड बहुत आती हैं यार, देखिए मैं बता देता हूँ आपको। इन्होंने बताया है कि जो आपकी आंसर की है वो 14 तारीख के बाद ही रिलीज़ की जाएगी, 14 तारीख के बाद, क्योंकि 14 तारीख तक ये टाइम दिया गया है। हालांकि इससे पहले बहुत से ऐसे आर्टिकल थे जिनमें यह बताया गया था कि भी आपकी आंसर की है वो 12 तारीख को रिलीज़ कर दी जाएगी। आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी अपडेट मैं आपको देना चाहूँगा। अगर कोई भाई 2022 और 23 के लिए NEET UG की तैयारी कर रहा है तो Unacademy ने अपने Iconic और प्लस subscription है वो यहाँ पे बैच है वो स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें आपको Iconic लेने के फ़ायदे क्या हैं तो वो देख लीजिए। लाइव डाउट है वो आपने सोल्व कर सकते हो, मॉनिटरिंग सेशन यहाँ पे होगा लाइव, फिजिकल नोट्स आपको मिलने वाले हैं, ऑडियो कॉल के द्वारा भी अपने आप डाउट है वो आप कर सकते हो क्लियर अपने। अच्छा, इसके अलावा इंडिया के टॉप एजुकेटर आपको पढ़ाने वाले हैं।
इसके अलावा पीडीएफ वगैरह मिलेंगे आपको, लाइव क्विज मतलब लाइव जो टेस्ट है, क्विज है, सब कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा। इसके अलावा रिकॉर्डेड क्लासें, लाइव क्लासें, सब कुछ मिलेगा, ठीक है। ये आपको इस चीज़ के फ़ायदे हैं, ठीक है। इसके अलावा आप 12 मंथ, 18 मंथ और 24 मंथ का subscription प्लस या Iconic ले सकते हो। इसमें आपको 10% अगर आप ऑफ चाहते हो तो Exam15 का कोड यूज़ कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी तक कौन सा बैच स्टार्ट हो चुका है वो देख लीजिए। वॉरियर्स बैच है ये 13 से मतलब आज से ही स्टार्ट हो चुका है, तो अगर आप इसमें ज्वाइन करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और अभी के अभी ले लीजिए। इसके बाद आपका जो रिजल्ट आने वाला है, देखिए जैसे 14 तारीख को तो आपका ख़त्म होगा, 15 को जैसे आंसर की आपकी आती है तो 20 तारीख तक उसमें टाइम दिया जाएगा, फिर 5 दिन बाद उसका जो फाइनल आंसर की आएगी। तो मतलब आप ये मान के चलो कि भाई 25 से 30 के बीच में आपके आंसर की है वो आ, सॉरी जो रिजल्ट है वो 25 से 30 के बीच में आ सकता है। 15 तारीख को आपके आंसर की है वो रिलीज कर दी जाएगी। तो अगर इस हिसाब से चलता रहा, अगर आगे से आगे डेट बढ़ाते रहे तो, तो फिर मतलब बहुत ही मुश्किल है, अगर बढ़ाने पे ये जो मतलब लग गए तो। बाकी आपका जो रिजल्ट है वो 25 से 30 के बीच में आ जाएगा। 20 तारीख को सेकंड पिटीशन की सुनवाई है। पहली में सुप्रीम कोर्ट ने साफ मना कर दिया था कि भी कुछ नहीं होने वाला, सेकंड में क्या होगा वो 20 तारीख को ही पता चलेगा।